हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, इसको सॉल्व करना है। ये है लेफ़्ट हैंड साइड और ये है राइट हैंड साइड। इसको सॉल्व करेंगे तो वो मिलना चाहिए। और हमारे पास यहाँ पर है sine theta minus two sine cube theta upon two cos cube theta minus cos theta. और ये हो गया है भाई आपके लेफ़्ट हैंड साइड। ध्यान रखना भाई, कभी भी किसी को किसी में से माइनस करना है ना तो पावर सेम होनी चाहिए। अगर यहाँ पर कॉस की पावर थ्री है तो यहाँ भी कॉस की पावर थ्री होगा, तभी हम माइनस कर पाएँगे। अगर ये कॉस की पावर थ्री है और ये वन है तो इनको माइनस नहीं कर सकते। तो ये आपके ऐसा ही रहेगा। तो सॉल्व करते हैं, देखो ध्यान देना भाई, इन दोनों में साइन कॉमन है। कॉमन ज़रूर ले सकते हो, साइन इधर भी है, साइन इधर भी है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें साइन कॉमन लेना है। तो मैंने ले लिया साइन को कॉमन। अब देखो साइन का डिवाइड साइन में करेंगे तो जाएगा आपके वन टाइम। इधर अब हमें साइन पर ध्यान देना है, टू का टू। इधर साइन आपके वन टाइम है, उधर आपके थ्री टाइम है। अगर यहाँ से इसको डिवाइड करेंगे ना तो साइन वन टाइम उधर थ्री टाइम, तो वन टाइम कैंसिल होगा, तो ये आएगा आपके साइन स्क्वायर थीटा। अब आते हैं यहाँ डिवाइड में। इधर देखो कॉस इधर भी है, कॉस इधर भी है, तो कॉस क्या आने वाला है आपके कॉमन आने वाला है। अब कॉस का डिवाइड इधर करेंगे तो पहले आपके जो नंबर लिखा हुआ है वो लिखना है। इधर कॉस है, इधर भी कॉस है, तो यहाँ वन टाइम है और वहाँ थ्री टाइम है, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके कॉस स्क्वायर थीटा। मतलब ये वन टाइम है, थ्री टाइम है, तो टू टाइम कट जाएगा, मतलब टू टाइम बच जाएगा। इसका डिवाइड उसमें करेंगे तो क्या आएगा भाई आपके कॉस थीटा आएगा। अब आपको क्या करना सिंपल, लेकिन ध्यान रखना भाई, कॉस का डिवाइड कॉस में करेंगे तो जाएगा वन टाइम, कॉस का डिवाइड कॉस में करेंगे तो जाएगा वन टाइम। जैसा ऊपर किया है वैसा यहाँ पर नीचे भी करना है सेम। अब आप देखोगे यहाँ पर sine by cos, sine by cos का मतलब होता है ये रहा, क्या होता है टेन थीटा होता है। इसका मतलब होता है आपके टेन थीटा, और हमें यही चाहिए ये रहा, लेकिन यहाँ पर ये नंबर कुछ एक्स्ट्रा लिखा हुआ है तो हमें इसको हटाना पड़ेगा। अब क्या करेंगे देखो ध्यान देना भाई, इस वन का मतलब क्या होता है, वन का मतलब ये होता है, वन का मतलब ये होता है, तो हमें क्या करना है, जहाँ वन है ना वहाँ पर हमें वो लिखना है, sine square and cos square. तो देखो वन का मतलब होता है sine square and cos square.
और पीछे लिखा हुआ है minus two sine square theta. अब यहाँ पर डिवाइड में, यहाँ पर देखो हमारे पास क्या लिखा हुआ है, ये तो हो गया देखो, इसका मतलब तो हमने यहाँ पर लिख दिया। साइन बाई कॉस का मतलब होता है टेन। अब इधर ये लिखा हुआ है आपके टू कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखो ध्यान देना एक चीज का, हमें क्या करना है, ये आइडेंटिटी लगानी है, ये वाली। क्या आइडेंटिटी है ये वाली, sine square theta plus cos square theta का वैल्यू कितना होता है, वन होता है। अगर ये प्लस का है तो दोनों प्लस के, और अगर ये माइनस का है तो दोनों किसके आएँगे भाई आपके माइनस के आएँगे। तो यहाँ ऊपर प्लस का वन था तो दोनों प्लस के लिखे गए। अब यहाँ पर आपके माइनस का वन है तो दोनों किसमें आएँगे भाई आपके माइनस में आएँगे। तो यहाँ पर हम लेने वाले हैं, तो यहाँ पर देखो प्लस का वन तो प्लस में लिखा, यहाँ माइनस का वन तो यहाँ पर आएगा माइनस में आएगा साइन स्क्वायर थीटा और माइनस का आएगा आपके कॉस स्क्वायर थीटा। हमें तो ये चाहिए, ये तो सब कटेगा बाद में ऑटोमेटिक। तो हमारे पास क्या लिखा हुआ है, टेन थीटा इंटू, अब आप देखेंगे यहाँ पर भी स्क्वायर है और यहाँ पर भी स्क्वायर है। पहले देखो यहाँ पर साइन था, यहाँ साइन क्यूब था, तो दोनों को हम माइनस नहीं कर सकते थे। लेकिन यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर दो बार तो है माइनस में और एक बार है प्लस में, यहाँ कुछ नहीं है तो क्या मानते हैं, वन मानते हैं। तो वन टाइम तो है प्लस में और टू टाइम माइनस में, तो टू में से वन गया तो आया वन टाइम साइन स्क्वायर, यहाँ आएगा साइन स्क्वायर थीटा और साइन आएगा माइनस का। अगर हम इन दोनों को सॉल्व करते हैं तो टू टाइम इधर वन टाइम, ये भी साइन स्क्वायर ये भी साइन स्क्वायर, तो टू में से वन गया तो वन साइन स्क्वायर बच गया। ज्यादा नंबर कौन सा है, माइनस का, पीछे बचा ये वाला प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा। अब आते हैं इधर, इधर भी कॉस स्क्वायर है इधर भी कॉस स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर में ये भी स्क्वायर में, तो दोनों को हम जोड़ बाकी कर, मतलब एड लेस कर सकते हैं। तो यहाँ टू टाइम है और यहाँ पर आपके वन टाइम है, तो टू में से वन गया तो वन टाइम बच गया कॉस स्क्वायर, ये वाला। पीछे बचा है माइनस का साइन, देखो ध्यान देना इधर प्लस वाला बड़ा नंबर है, इधर माइनस का नंबर बड़ा था, इधर प्लस वाला नंबर बड़ा है, पीछे बचा है माइनस का साइन स्क्वायर थीटा।
और आप देखेंगे ये दोनों बिल्कुल सेम दिख रहे हैं, इसका मतलब है ये और ये आपस में क्या हो गया भी आपके कैंसिल हो गया, और हमें बचा हुआ है टेन थीटा, और टेन थीटा ये रहा, मतलब ये हमारा आंसर यहाँ पर ही आ गया था। और देखो अगर आप क्लास जाओगे ना इलेवेंथ के अंदर, उसके अंदर ये दोनों इक्वल होते हैं, ये आइडेंटिटी है one minus two sine square मतलब होता है टू कॉस माइनस वन होता है, मतलब ये दोनों आपस में हमेशा इक्वल रहते हैं। क्लास इलेवेंथ में आइडेंटिटी है कि ये और ये इक्वल सीधा कट गया, लेकिन इलेवेंथ वाला नियम हमें यहाँ नहीं लगाना है। यहाँ हमें क्या करना है, प्लस वन की जगह लिखना है प्लस में साइन कॉस, माइनस की लिखना है माइनस के अंदर। फिर हमें क्या करना है, सिंपल सा है, साइन में साइन ऐड करेंगे, कॉस में कॉस ऐड लेस करेंगे तो दोनों सेम हो जाएंगे, काट देंगे तो टेन थीटा आएगा जो हमारा राइट हैंड साइड के इक्वल है। तो ये हो गया भाई आपका हैंस प्रूव्ड।